नमस्कार, मैं हूं चंद्रश्री राजपूत आपके साथ और आज हम वायरल वीडियो में बात करेंगे एक और ऐसी ही खबर की जिसके बारे में हम आपको बताते हैं जो क्यों है इतनी रोमांचक और क्यों लोग उसकी बातें कर रहे हैं। तो आज तक आप लोगों ने बॉलीवुड स्टार के फैंस तो ज़रूर देखे होंगे, उनके लिए लोगों का पागलपन देखा होगा, लेकिन क्या आपने कभी किसी नेता के लिए लोगों का दीवानापन देखा है? आपने बड़े बड़े सुपरस्टार के अनोखे फैन देखे होंगे जिन्होंने अपने पसंदीदा सुपरस्टार के लिए मंदिर तक बनवाए, लेकिन इस बार नेता भक्त ने उनका ही मंदिर बना डाला। UP के CM योगी आदित्यनाथ का एक ऐसा जबरा फैन जिसने उनका मंदिर बनवा दिया है। ये तो सब जानते हैं कि योगी का नाम आज बच्चे बच्चे की जुबान पर है। योगी को लोग बुलडोजर बाबा के नाम से भी जानते हैं और उनकी लोकप्रियता का कोई जवाब भी नहीं है। लेकिन इस फैन ने तो ये साबित कर दिया कि यही सबसे बड़ा योगी भक्त है। श्री राम की जन्मभूमि अयोध्या में भी एक ऐसे ही मंदिर का निर्माण किया गया जहां पर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की पूजा की जाती है। सुनकर चौंकिए मत, क्योंकि ये सच है। सच में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, जिन्हें बुलडोजर बाबा के नाम से जाना जाता है, उनकी पूजा भी की जाती है। न सिर्फ पूजा बल्कि आरती और भजन भी गाए जाते हैं। CM के इस मंदिर बनाने की तस्वीर अब सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रही है। उत्तर प्रदेश के योगी आदित्यनाथ के एक समर्थन ने दीवानगी की सारी हदें पार करते हुए उनका मंदिर ही बनवा दिया। इस मंदिर में CM योगी की बकायदा किसी भगवान की तरह पूजा की जाती है और भजन आरती भी होती है। ये व्यक्ति खुद को CM योगी का प्रचारक बताते हुए उनके लिए गाने लिखता है और गाता भी है। अयोध्या में भी भगवान राम के मंदिर का निर्माण पूरा होने से पहले ही CM योगी का मंदिर बन चुका है। योगी आदित्यनाथ की मूर्ति बनाने वाले प्रभाकर का कहना है कि ये संकल्प की मूर्ति भी साक्षी है। दरअसल उन्होंने संकल्प लिया था कि जो भी अयोध्या में श्री राम की जन्मभूमि पर भव्य और दिव्य मंदिर बनवाएगा वो उस व्यक्ति का भी मंदिर बनाएंगे। अब जब अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण हो रहा है तो उन्होंने भी अपना संकल्प पूरा कर दिया। मंदिर का निर्माण आपको बता दें कि पूरे आठ लाख छप्पन हजार की लागत में करवाया गया है। मंदिर में स्थापित मूर्ति राजस्थान से विशेष ऑर्डर देकर बनाई है और मंदिर में लगी प्रतिमा को भी योगी आदित्यनाथ को राम के अवतार में दिखाया गया है। प्रतिमा में योगी आदित्यनाथ धनुष और तीर लेकर दिखाई दे रहे हैं। प्रभाकर मानते हैं कि योगी भगवान राम और श्री कृष्ण के अवतार हैं, इसीलिए सनातन धर्म का प्रचार कर रहे हैं। वो किसी भगवान से कम नहीं है। ये मंदिर अयोध्या गोरखपुर हाईवे के किनारे भरतकुंड के पास स्थित है। आपको याद दिला दें कि वही भरतकुंड है जहां पर भगवान राम के वनवास के दौरान भाई भरत ने उनकी खड़ाऊ को सिंहासन पर रखकर चौदह सालों तक अयोध्या का राजकाज संभाला था। साल 2014 से योगी प्रचारक बने प्रभाकर मौर्य ने योगी आदित्यनाथ का यहाँ पे मंदिर बनवा दिया। लेकिन यहाँ सिर्फ योगी का ही नहीं बल्कि देश के प्रधानमंत्री मोदी का भी मंदिर बन चुका है। बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप। तमिलनाडु में एक किसान ने अपने खेत में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का मंदिर बनवाया है और पीएम किसान सम्मान निधि जैसी कल्याणकारी योजनाओं से प्रभावित होकर उसने ये मंदिर बनाया था और उसे इसका जो स्कीम है उसका भी फायदा मिला। यही वजह है कि उसने पीएम मोदी का मंदिर बनवाया, जहां वो रोजाना उनकी आरती भी उतारता है। इस मंदिर में कुल लागत जो लगी थी वो करीबन एक लाख रुपए की लागत में ये मंदिर बना था और इसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की एक मूर्ति भी लगी है। और सिर्फ यही नहीं, गुजरात के राजकोट में भी पीएम मोदी का एक मंदिर पहले भी बन चुका है। इसके अलावा कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी का भी मंदिर पहले भी बनाया जा चुका है। दक्षिण भारत में जीते जागते इंसानों का मंदिर बनाए जाने का चलन रहा है। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी का भी मंदिर पहले भी काफी सुर्खियों में आ चुका है और अब इन नेताओं के भी मंदिर बनने लगे हैं। भाई फैन हो तो ऐसा कि उनका मंदिर ही बना दिया। तो आपने भी ऐसी कोई दीवानगी देखी है? क्या आपके मन में भी कभी ऐसा ख्याल आया है कि आप जिसे बहुत मानते हैं या आपका भी कोई आइडल है या फिर आप भी किसी का अपने ख्याल से मंदिर बनाना चाहते हैं जिसकी आप दिन रात पूजा करते हो, जिसे आप मानते हो, तो कमेंट बॉक्स में नीचे लिखकर मुझे ज़रूर बताइएगा। और कैसा लगा आपको हमारी ये वीडियो ये भी हमें बताइएगा। हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें और हाँ, बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा। नमस्कार।